प्रदीश के सबसे बड़े जिला कांग्रा के जिला पार्षदों की शपत के साथ ही अध्यक्ष उपाध्यक्ष पत को लेकर दाबों प्रती दाबों का दोर शुरू हो गया है जिला पार्षद का शपत ग्रहन समारो जिला परषद जबगार धरमशाला में आयोज़त किया गय जिसमें जिला पार्षदों को जहाँ डीसी कांगरा राकेश प्रजापती ने प्रमान पत्र बित्रत के बहीं सभी जिला पार्षदों को बद एपंग गौपनीता की शप्त भी दिलवाई गई शपत क्रहन समारो उपरांत बनमंत्री राकेश पठानिया और कॉंग्रेस नेता केवल सिंग पठानिया भी जिला परषद परिसर में पहुँचे हुए थे दोनों ही नेताओं ने अपनी अपनी पार्टी के अध्यक्षप उपध्यक्षबनाने का दाबा गिया बनमंत्री राकेश पठानिया ने कहा कि भाषपा पूरी तरह से जिला परषद में परचम लहराने को तयार है अध्यक्ष उपध्यक्ष बदों पर भाषपा का कबजा होगा जब निर्दलिये बाहर आएंगे तो हमारे पास 35 का आंकड़ा होगा ये मेरा दाबा है नो निर्दलिये जो जीते हैं उनमें से साथ भाषपा के साथ है और सब हमारे साथ हैं भाषपा जिला कांगरा जिला परषद में सपस्ट भहुमत के साथ शिशक्त अध्यक्ष ब उपध्यक्ष बनाएंगे सब साथ है पूरा परवाय एक साथ है इसलिए ऐसी कोई बात थी चिंता की बात निए बलदेव जी मेरे साथ कड़े हुए है सारी सारा परवार हमारे साथ कड़ा हुआ है कोई ऐसा वो नहीं है जो अख़वारे लिखने हैं कि नौन निर्दली है क्या रणनीती सर अगली आपकी रहने वाली है आने वाले दिनों में पता चल ज़एगा आपको मैं आज तो नहीं बोल पाऊँगा पर बहुत जल्दा आपको इसके परनाम मिलेगा बहुत धन्यवाज़ थैंक्यू कॉंग्रेस प्रदेश महासचिप केवल सिंग पठानिया ने कहा कि निशित तोर पर जिलापरशत अध्यक्षप उपाध्यक्ष कॉंग्रेस के ही बनेंगे लोगों की भावनाएं कॉंग्रेस के साथ हैं हमारे भी जिलापार्शत जीत कर आए हैं और मुझे पूरी उमीद है कि जिलापरशत अध्यक्षप उपाध्यक्ष हमारे ही बनेंगे हमारा आंक्डा समर्थन का है हमारी पार्टी के वरिष्ट नेताओं की बैटक होने बाली है बहुमत हमारे साथ है अब जल्दी ही हमारी आज सभत हुई है हमारे वरिष्ट नेता कॉंग्स पार्टी के जल्दी ही बैठक होने वाली है उस बैठक में हमारा जो आंकडा है हमारा आंकडा समर्थन के बरावर का आंकडा है उस बैठक में हम तैय करेंगे कॉंग्स पार्टी के जो हमारे वरिष्ट नेता वो बैठे है और यह मैं आपको दावे के साथ कहता हूँ कि आनाव जो होगा उसमें कॉंगर्स पार्टी का अध्यक्स और उपाध्यक्स कांगर्णा जिला को जिला परसद का मिलेगा। जिला परसद का अध्यक्स और उपाध्यक्स होगा। मेडिया का और जिला परसद का महा यग्ये था जहां कांगर्णा की जनता का महा मीडिया का और स्थानिय परसद का मिलेगा। इस वार ध्यक्स और ध्यक्स दाय करेंगे। आप कितने निर्दलियों को जो है अपना मानते हैं। मैं कहूंगा कि अभी बैठक हो रही है, मैं बिना उसके तथ्यल पेनी कुछ कहूंगा। लेकिन निर्दलियों भी समपर्क में हैं और हमार तैह है कि जो मैं कहता हूँ जो जो ऑफिशल कैंडिडेट के खिलाफ आप भी जानते हैं। जो ऑफिशल कैंडिडेटों के खिलाफ जीत के आए हैं क्योंकि ऑफिशल कैंडिडेट सताधारी पक्स के थे अगर बहां से वो जीत के आए हैं तो उनको भी देखना जाए उनका सेंटिमेंट गौर्मन के खिलाफ है। लोग भी जब लोगों ने बोल्ट उनको इंडिपेंडेट के रूप में डाला है तो उन्होंने किसी पार्टी को सताधारी को नहीं डाला है। यह पूर्ण तैह है कि जिला कांगडा के अंदर अध्यक्स और उपाध्यक्स कांगर्स पार्टी का बने हैं। लेकर प्ठाडी जी जो निर्दली है उससीदे तोर से कहीं न कहीं भाजपविचा धर से जुड़े हैं और अभी अभी जो पनमंत्री है उन्होंने भी कहा है कि निर्दली उनके साथ है। भी या यह तो उनका दावा है, मैं हम तो कांगडा के लोगों का सेंटिमेंट की बाद कर रहे हैं जो जिला कंगडा के लोग चाहते हैं वो साफ जाहर हुआ है। अध्यक्ष उपध्यक्ष का चुनाब होगा तब सामने आ जाएगा डीसी कांग्डा राकेश परजापती ने कहा कि आज जिला परशत सदस्यं को शब्त दिलवाई गई है साथ दिन के बीतर चुनाब करवाने होते हैं और पांच दिन का नोटिस पिरियट देना होता है अध्यक्ष उपध्यक्ष के चुनाब करवाए जाएंगे उनको कनवी किया जाएगा और फिर आने वले समय में जो चेर्मेन है और वाई शेर्मेन उनका जो चुनाव है वो किया जाएगा मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ जिला कांग्डा की जनता का जिन्होंने की मैं कांगर्स मर्पित हमारे जिला परसदों को और स्वमी जिला परसदों को मैं पहले सुब कामना दिना चाहता हूँ जिन्होंने अचिए 54 के 50 परसदों आज सफ्तली है वो कांगरा के विभीश्य के लिए काम करेंगे, पंचैती राज में बहुत बड़ा परस रही बाद चेर मैं और उपाध्यक्ष की तो उसकी दोड में सभी अपन वन प्रयास कर रहे तो हमारी तरब से भी प्रयास किया जाएगा और सरखार जैसे कहेंगी बैसे हम सरकार के साँ चलेएगे आप जो है जैसे निर्दली जीत के आए है और भादपार कॉण्ग्रेस दोना जो है निर्दलियों पर अपना दावा पेश कर रही है आप किसके साथ जाने वाले हैं जिस प्रकार सरकार कहेंगे उसी प्रकार सरकार के साथ कंदे के साथ कंदा मिलाकर चलेंगे